Hello my dear students, welcome to my channel. आज की video में हम पढ़ेंगे एक Morality Play को जिसका नाम है the summoning of Everyman. इसे सिंपली Everyman भी कहा जाता है। इसे फिफ्टींथ सेंचुरी में मिडल इंग्लिश में लिखा गया था। इसका राइटर कौन है ये किसी को भी नहीं मालूम, लेकिन ये फिफ्टींथ सेंचुरी का बहुत ही फेमस Morality Play है। तो जैसे कि एक video में मैंने पहले भी आपको ये समझाया है that medieval as में थ्री तरह के ड्रामाज होते थे, miracle, mystery and morality plays. तो मोरालिटी प्लेस से हमें मॉरल वैल्यू सिखाई जाती थी या मॉरल लेसन दिए जाते थे। तो इस प्ले में बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जैसे कि knowledge, education, death, good deeds etcetera, और इन सभी कैरेक्टर्स को पर्सोनिफाई किया गया है। तो पर्सोनिफिकेशन एक लिटरेरी डिवाइस होता है जिसमें हम नॉन ह्यूमन थिंग्स को जैसे कि ऑब्जेक्ट्स, एनिमल्स या फिर आइडियाज़ को ह्यूमन क्वालिटीज़ देते हैं। इसमें और भी कैरेक्टर्स हैं जैसे कि ब्यूटी, डिस्क्रिशन, स्ट्रेंथ। तो हमें ऐसे मानना है कि ये इंसान है। और इसका जो मेन कैरेक्टर है Everyman, वो रिप्रेजेंट करता है हम सबको, यानी कि होल मैनकाइंड को। तो इस प्ले के प्रोलोग में एक मैसेंजर ऑडियंस को ये समझाता है कि अब ह्यूमन बींग्स कितने बदल गए हैं। पहले वो अच्छे इंसान हुआ करते थे एंड सबकी हेल्प किया करते थे, लेकिन अब वो ग्रीडी हो गए हैं, वो सिर्फ अपना सोचते हैं। तो ऐसे गॉड भी बहुत दुखी हैं क्योंकि इंसान मॉरल होने की बजाय इमॉरल एंड करप्ट हो चुका है। तो अब गॉड अपने मैसेंजर डेथ से कहते हैं कि Everyman को बुलाओ क्योंकि अब मुझे हिसाब किताब करना है कि उन्होंने कितने पाप किए हैं एंड कितने गुड डीड्स किए हैं, जिसको कि रेकनिंग भी बोलते हैं। तो इस रेकनिंग के अकॉर्डिंग उन्हें जज किया जाएगा एंड फिर उस अकॉर्डिंग उन्हें हेल या हेवन में भेजा जाएगा। तो आप लोग ये याद रखना कि यहाँ पे Everyman का मतलब है हम सब। तो डेथ अर्थ पे Everyman के पास जाती है एंड उसे कहती है कि तुम्हारा टाइम पूरा हो गया है, अब तुम्हें गॉड के पास जाना होगा। एंड इस जर्नी को पिलग्रिमेज कहा गया है। तो Everyman ये सुन के निराश हो जाता है क्योंकि वो अभी गॉड के पास नहीं जाना चाहता, वो थोड़ा टाइम और जीना चाहता है। तो डेथ उसे कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता, तुम्हें जाना तो होगा, लेकिन तुम अपनी पिलग्रिमेज पे एक साथी अपने साथ ले जा सकते हो और तुम्हारा ये कंपेनियन इस लाइफ के बाद भी तुम्हारे साथ रहेगा। तो Everyman का सबसे पहला जो दोस्त है वो है फेलोशिप। लेकिन जब फेलोशिप को ये पता चलता है कि अगर वो Everyman के साथ गया तो उसकी भी जर्नी ख़त्म हो जाएगी, मतलब उसकी भी डेथ हो जाएगी, तो फिर वो मना कर देता है। इसके बाद Everyman अपने कज़न एंड किंड्रेड के पास जाता है। उसे लगता है कि क्या पता ब्लड रिलेशंस काम आ जाए, लेकिन जब उनको रियलिटी पता चलती है तो वो भी उसका साथ छोड़ देते हैं। तो ये रियलिटी है इंसान की कि हम किसी के लिए अपने आप को खतरे में नहीं डालना चाहते होते।
फिर Everyman अपने क्लोज फ्रेंड गुड्स की हेल्प लेना चाहता होता है। गुड्स परसोनिफाई करता है वेल्थ को, लेकिन वो भी उसे रिफ्यूज़ कर देता है। तो जिन चीज़ों को Everyman प्रेफरेंस देता था उन सभी ने उसका साथ छोड़ दिया जब उस पर मुसीबत आई। तो अब Everyman पूरा दुखी हो जाता है क्योंकि वो अकेला पड़ जाता है, कोई भी उसकी हेल्प करने के लिए रेडी नहीं होता। तो फिर वो अपने गुड डीड्स के पास जाता है। सो जिन चीज़ों ने भी Everyman का साथ छोड़ा है वो इन चीज़ों के पीछे इतना ज़्यादा लगा हुआ था कि उसने कभी गुड डीड्स की तरफ ध्यान दिया ही नहीं, जिसकी वजह से उसके गुड डीड्स बहुत पतले हो चुके हैं। चाहे उसके गलत कामों की वजह से उसके गुड डीड्स बहुत पतले हो चुके हैं, लेकिन वो फिर भी उसकी हेल्प करने के लिए रेडी होता है। गुड डीड्स होते हैं हमारे अच्छे कर्म। वीक होने की वजह से वो Everyman के साथ एज अ पर्सन नहीं जा सकता, लेकिन वो अपनी सिस्टर नॉलेज से कहता है उसकी हेल्प करने के लिए। तो नॉलेज उसे कन्फेशन के पास लेके जाती है, जो उसे बताता है कि रिपेंट कैसे करना है, यानी कि अपने पापों का पश्चाताप कैसे करना है। तो ऐसे Everyman गॉड से प्रे करता है कि उसे माफ़ कर दिया जाए एंड वो अपने आप को पेन देता है बाय विपिंग हिमसेल्फ। तो अब Everyman के रिपेंट करने से गुड डीड्स भी ठीक हो जाता है एंड वो उसकी जर्नी में उसका साथ देने के लिए अब रेडी है। वो उसे कहता है कि तुम्हारे कुछ और कंपेनियंस जैसे कि strength, beauty, discretion, knowledge and five wits भी तुम्हारा साथ देंगे इस जर्नी में। फाइव विट्स होती हैं हमारी फाइव सेंसेस। वो अपनी जर्नी स्टार्ट तो कर देते हैं, लेकिन वो सबसे पहले प्रीस्ट के पास जाते हैं जो कि Everyman की लास्ट राइट्स परफॉर्म करेगा। तो अब Everyman डेथ से मिलने के लिए तैयार है, लेकिन उसके दूसरे कंपेनियंस जैसे कि knowledge, beauty, strength, discretion and five wits भी अभी उसका साथ छोड़ देते हैं। ये सब अर्थली चीज़ें हैं, मतलब ये धरती पे ही रह जाएंगी, इन्हें कोई अपने साथ नहीं लेके जा सकता। डेथ के वक्त नॉलेज भी उसके साथ होती है, लेकिन इसके बाद यानी कि आफ्टर लाइफ में गुड डीड्स ही उसके साथ जाएंगे। डेथ से मिलने के बाद जब Everyman गॉड को फेस करेगा तो गॉड उसे अपनी जजमेंट देंगे, तब उसके गुड डीड्स को कंसिडर किया जाएगा और इसी के बेसिस पे ये डिसाइड होगा कि उसे हेल में भेजा जाएगा या फिर हेवन में रखा जाएगा। जैसे कि हमें पता है कि नॉलेज थोड़ी सी जर्नी में तो उसका साथ देती है, तो वो बताती है कि उसने एंजल्स को ये कहते हुए सुना कि Everyman एंड गुड डीड्स को हेवन में भेजा जाएगा। तो अब हेवन में एंजल्स Everyman का स्वागत करते हैं। तो इस प्ले के एपिलोग में हमें ये मॉरल दिया गया है कि हमें अपनी डेथ से पहले अपने पापों के लिए पश्चाताप कर लेना चाहिए, means we should atone for our sins. जो हमारे गुड डीड्स होते हैं वही हमें हेल की पनिशमेंट से बचाते हैं। तो लोगों की हेल्प करके अच्छे कर्म करते रहने चाहिए। तो यहाँ पर ये प्ले हो जाता है ख़त्म। अगर आपको इसकी स्टोरी समझ में आई हो तो video को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Till then take care and see you in the next video.